तो कैसे हैं मेरे दोस्त चटपटा खाने वाले? आज हम आपको बताने जा रहे हैं pyaj ke चटपटे पकौड़े कैसे बनाएं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने लिए हैं तीन प्याज और इनको अच्छी तरह से छील कर मैंने बीच से काट लेना है और जो इनका जड़ वाला भाग है उसको भी निकाल कर फेंक देना है। तो यहाँ पर हम इसको धीरे धीरे से जो है चॉप कर लेंगे, यानी कि काट लेंगे। इसको बारीक बारीक लंबा लंबा ही काटना है। और यह देखिए हमारे जो प्याज हैं कटकर बिल्कुल तैयार हैं चटपटे पकौड़े बनने के लिए। और ये हमने यहाँ पर लिया है एक बर्तन और इसमें हम जो हाथ की मदद से हैं इनको अच्छी तरह से प्याज की जो सभी पंखुड़ियाँ हैं इनको अलग-अलग कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इनको आपस में जुड़े नहीं रहने देना है बिल्कुल भी। तो यहाँ पर मैंने इनको अलग-अलग कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। यहाँ पर लिया है मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये लिया है हल्दी पाउडर और यहाँ पर लेंगे हम गरम मसाला और ये लिया है हमने नमक। नमक आपको स्वाद अनुसार डालना है। तो इसको हाथ की मदद से बिल्कुल प्यार से मुलायम मुलायम इसको हम मैश कर देंगे। इसमें अब हम मिलाएंगे तीन बड़े चम्मच बेसन। बेसन बारीक वाला लेना है। ये देखिए मैंने इसमें तीन चम्मच जो हैं बेसन के डाल दिए हैं। अब हमें दोबारा से इसको हाथ की मदद से मैसना है। इसमें दोस्तों पानी नहीं डालना है क्योंकि जो पानी है इसको ज़्यादा पतला कर देगा और प्याज में भी अपना पानी होता है, यह प्याज के ही पानी से गीला हो जाएगा बहुत अच्छी तरह से। तो चलिए अब हम इनके पकोड़े बनाते हैं। मैंने पहले से ही यहाँ पर तेल गरम किया हुआ है। ये देखिए मैंने इसको एक एक करके इसमें डाल देंगे। आपको यह थोड़ी दूरी पर घेरना है एक एक पकौड़ा, वरना यह आपस में जुड़ जाएंगे। ये देखिए इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक यह अपना कलर ना दिखा दे। और हाँ, इसको लो फ्लेम पर पकाएं। बहुत ही अच्छे क्रिस्पी चटपटे पकौड़े बनने जा रहे हैं प्याज के। तो यहाँ पर हमारे पकौड़े बनकर बिल्कुल तैयार हैं।
ये देखिए, यह अंदर तक कुरकुरे हो चुके हैं, यह कहीं से भी कच्चे नहीं रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और शेयर करना न भूलें।